पांस दिसम्बर को गोगा मेडी साब का जो हत्याकांड हुआ है उसके तुरंद पश्चात जो दो मुल्जिम बच गये थे वो जईपूर शाहर से फरार होने में सफल हो गया खड़नाक्रम के पश्चात उनको चिन्नी करन करके उसको दस्तियाब करना एक बड़ा चैलेंज थे हमारे उपर जेपूर पुलिस का स्पेशल टीम पुलिस आयुकताले का स्पेशल टीम जेपूर आयुकताले का साइबर सेल इन लोगों ने मिला के हमारे पास मौके से जो उपलब्द तक्नीकी साक्षिया उनका एनलिसिस किया सीसी टीवी फुटेजस का खंगाल लिया और हमें एक definite direction मिल गया कि मुल्जिमान कौन है और कहां जा रहा है मौके से जो बरामत किया जो स्कॉर्पियो वाहन जिसमें वो अत्यारे आये थे उसके बारे में भी हम जांच परताल किया उससे भी कुछ क्लूस मिला ये सारे मिला के हमें एक direction मिल गया कि किस तरफ कैसे गया तो हमारे सारे टीम है पांस तारिख से ही इन मुल्जिमान को दस्तियाब करने का कार्य में लेगे हुए थे दो तीन दिन तक हमारे काम चलते रहा लेकिन हमेशा हमारे टीम करीब मुल्जिमान से 6 से 8 घंडे पीछे रहा इस बीच में साइटी के पास एक अहम सूचना आ गया कि मुल्जिमान डीडवाना में देखा गया है उस सूचना को और डेवलप किया और हमारे स्पेशल टीम जो है उनको कुछ मुखबीरों से कुछ सूचना मिला जो इनको आगे प्रोटक्शन दे रहा है तो जो मुल्जिमान को पकड़ने के साथ साथ हमारे टीम यहाँ जेपूर शाहर में जेपूर शाहर के अंदर इसको कैसे फसिलिटेश्न किया कैसे सुवदायण दिया कौन-कौन इसमें शामिल थे, क्या-क्या से विदायन दिया, कहां उसको रुखवा है, कहां उसको खाना किला है, यह सारे चीज भी इन्वेस्टिगेट कर रहा था. तो उसमें भी जो वेक्ति और जो परिसर यूष में हो गया, कहां प्रती दिन वो रुके थे, कहां-कहां घूम लिया, कौन-कौन वहन यूज किया ये सारे चीज हमारे रिकॉर्ड में आ गया तो एक साइड में ये जेपुर शहर का जो व्यवस्ताएं के बारे में पूरा डीटेल ले लिया दूसरे तरफ फील्ड में जो दो फरार हो गया उसको पकड़ने के काम भी जारी रहा दीरवाना के बाद हमें सूचना मिला कि दीरवाना से आगे ये दारोहेडा गया दारोहेडा से ये आगे हिसार गया ये हिसर गया करके हमें जो सूचना उपलब कराने में हर्याना पुलिस का भी काफी अच्छा महतपूर्णुपू भी का रहा हर्याना पुलिस के सूचना का अधार पर हम हिसर पहुंच गया उस दारान हमने कुछ इंफॉर्मेशन पंजाब पुलिस से भी शेयर किया पंजाब पुलिस ने भी हमें इंपुट्स देते रहा हिसर पहुंचने के बाद दिल्ली पुलिस का स्पेशिल टीम हमरे साथ जुड़ गया और हिसर से आगे जो भी कारवाई हुआ राजस्तान पुलिस और दिल्ली पुलिस का सम्युक्त रूप का कारवाई हुआ और आठ तारिक को हम स्पष्ट उनका लोकेशन के बारे में रियल टाइम का सूचना मिल गया और उसके फल स्वरूब कल्स नौ तारी को जो दो शूटर्स थे और उनको जो व्यवस्ता करा रहा था लोजिस्टिकल एसिस्टेंस दे रहा था उनको हम चांडिगर सेक्टर 22 में एक होटेल के बाहर से दे दस्तियाब किया और उनको अभी राजस्ता लाया गया है और उनको आगे का पूछताच किया जाएगा इसके पहले एक जो ग्रूप था जो जो प्रकरन के पहले जो इनको सुवधायन देते थे जो उनको फेसिलेटेर करते थे उनमें से एक विक्तिकल कल हम घ्रफ़तार किया था आज उसको कोट में पेश करके उसका अभिरक्षा भी ले आ गया इसके इसके बाद दूसरा एक ग्रूप और थे जो इसको और कोई व्यवस्ता करा रहा था वेपन सुबलब करा रहा था उस ग्रूप के बारे में भी हमें के जानकारी प्राफ्त हो गया वो मोडियूल भी हमने करा किया यह दोनों चीज हो गया मुल्जम को जो Shooter को पकड़ने के पहले जो क्या Cash misconception हो गया जो Weapon Delivery हो गया जो वहिकल उभ लपकराया गया यह सारेचीज जो Shooter मकले पिते उसको पकड़ने के पहले ही हमने क्राक किया था अभी ये तो प्रतम चरण हो गया अभी जितना काम हो गया ये केवल प्रतम चरण है जो mastermind है जो conspirator main conspirator है उन तक जाल बिछा रखा है तो हमारा next जो सरण है इस पूरा episode को जिस तरह तयार किया उन तक पहुंचे और उनको कानून के सामने लाने का है